सो खुदा की कलीसिया को हमारा सलाम मिले। हम दिल से शुक्रगुजार हैं खुदावंद के कि खुदा ने हम सबको अपने बेटे और बेटियाँ होने का एक रुतबा दिया है, एक गौरव दिया है। और हम बेहद खुश हैं इस बात के लिए कि सही समय पर प्रभु यीशु मसीह मारे गए, गाड़े गए। सो सच में खुदा के बेटे और बेटियाँ आज खुदा को धन्यवाद अर्पित कर रहे हैं। उसने हमें दासत्ता के बंधनों से आज़ाद किया। हालेलुया। उसने हमें दासत्ता के बंधनों से मुक्त कर दिया। हालेलुया। और उसने हमसे वायदा भी कर लिया। हम बार बार इस वायदे को दोहराते हैं। वो कहकर गया है कि मैं अपने पिता के
यहाँ जाता हूँ।
और
तुम्हारे लिए जगह तैयार
करने के लिए। यदि मेरे पिता के यहाँ जगह ना होती तो मैं तुमसे स्पष्ट कह देता।
तो
यकीन जानिए वो झूठा नहीं, वो सच्चा परमेश्वर है, वो जीवित प्रभु है, वो सामर्थी परमेश्वर का इकलौता बेटा नासरत का नासरी मसीह यीशु है।
यस।
वो अपनी कलीसिया के लिए, अपने बेटे बेटियों के लिए बड़ी ईमानदारी के साथ जगह तैयार कर रहा है और उस जगह का उसने नाम दिया है जन्नत उल फिरदौस। हालेलुया। और वो चाहता है कि उस जन्नत उल फिरदौस में उसका हर बेटा, हर बेटी दाखिल हो। और जो आज दाख का रस आपने पिया है, वो चाहता है कि अब वो दाख का रस उसी जन्नत उल फिरदौस में आपके साथ पिएगा। आपको उसकी मंशा को पूरा करना है, आपको उसकी इच्छा को पूरा करना है। आपके जीवन में तो उसने हर इच्छा को पूरा कर दिया, अब मुझे और आपको मिलकर उसकी हर इच्छा को पूरा करने की नितांत आवश्यकता है। बोलो यीशु मसीह की, बोलो यीशु मसीह की, बोलो यीशु मसीह की। उसके मार खाने से, उसके मार खाने से, उसके मार खाने से, उसके कोड़े खाने से, उसके कोड़े खाने से, उसके कोड़े खाने से यीशु मसीह की। तो Potluck Lunch आज खुदा के बेटे बेटियों ने बड़ी मेहनत, बड़ी मशक्कत के साथ तैयार किया है और सब लोग एक साथ मिलकर खुदा की कलीसिया में उसे शिरकत हासिल कर रहे हैं।
खुदा की हिदायत भी है कि जब अंत के दिनों को अपने बीच में आता देखो तो संगति में बने रहना, रिफाकतों में बने रहना, रोटी को तोड़ते रहना, घर घर जाते रहना। और पौलुस भी कहते हैं कि खुदा के कलाम को घर घर लेकर जाते में मैं कभी लजाया नहीं, मुझे कभी लज्जा नहीं आई, लेकिन मैं लगातार खुदा के कलाम को लोगों तक लेकर जाता रहा। सो बड़े सलीके से खुदा के लोग इस पॉटलक लंच में शामिल हैं। डब्ल्यू एस सी एस की बहनें बहुत अच्छे तरीके से, बड़ी कर्मठता के साथ अपने काम को अंजाम दे रही हैं। हमारी सबसे अपील है, इस कलीसियाई खिदमत को अपनी दुआ में उठाकर रखें। METHODIST EPISCOPAL CHURCH in SOUTHERN ASIA की ये सेवाएँ हैं जनमानस के बीच में, वो इन्हें देता है। सो ये सब चीजें खुदा को ग्रहण योग्य ठहरने पाएँ। सबको सलाम। सो कई बार सुनने में आता है कि यीशु पर लाईमान लोग धर्मी बन जाते हैं, और खुदा ने ये भी कहा है, लिखा है, और क्या लिखा है कि बालकों को मेरे पास आने दो, उन्हें मना ना करो, क्योंकि स्वर्ग का राज्य ऐसो ही का है। सो सच में आज होली कम्युनियन संडे रहा, और इस होली कम्युनियन संडे में खुदा के बेटे और बेटियों ने बड़ी संजीदगी से अपने आप को खुदा के भवन के साथ जोड़ा, पाकशा की रस्म में शिरकत किया। और जैसा कि प्रथा है चर्च की कि चर्च हर पहले संडे में पाकशा की रस्म को खुदा के बेटे बेटियों के बीच में तकसीम करता है। सो आज लोगों ने उस पाकशा की रस्म को भी लिया। माता पिता बड़ा प्रयास कर रहे हैं कि ये नन्हे नन्हे नौनिहाल ये संगति का हिस्सा हो, इन्हें तराशा जाए। हम इस कैमरे के माध्यम से आपको ये नन्हे नन्हे बच्चे दिखा रहे हैं। ये आने वाले कल के मजबूत स्तंभ हैं खुदा के।
सो इनके माता पिता के जज्बे को सलाम है कि उन्होंने इस बात को समझा कि ये बच्चे भी इबादत का हिस्सा हों।